मुक्यमंत्री योगिया दितिनाद बी एचियू में आयोजित सांसत खेलकूद, सांसत संस्कृत प्रतियोगिता, सांसत फोटोग्राफी प्रतियोगिता में पुरुसकार वितरंश समारों में शामिल हुए। इस दोरान उन्होंने कारिक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि पिछले दस वर्ष में अध्यात्मिक व सांस्कृतिक पैचान को बनाए रखते हुए काशी नए कलेवर के रूप में दुनिया के सामने आई है। कल रातरी 11 बजे भी लोगप्रिय सांस्त के रूप में सडक पर अपने सांसदीक शेत्र काशी में रहकर प्रधान मंत्री को आप सभी ने विकास कारियों का अवलोकन करते हुए देखा ही होगा। रातरी 11 बजे जब दुनिया सोती है तब प्रधान मंत्री जी जाकर अपने हित में कार कर रहे थे। यह बताता है कि राजनेता कैसे जन मानस का विश्वास अरजित कर सकता है। कासी तो मंदिरों का ही सहर है। अब कासी की आभा बैस्विक मंच पर किस रूप में सांस्क्रफिक रूप से बुलंद हो रही है। सेयुक्त अरब अमिरात में अबुधापी में बनावा मंदिर भी इसका एक नया उधारन है। इसलिए भी मैं आप सब की और से वदेश वास्यों की और से उनका अविनंदन और आभार बेक्त करता हूं। इसलिए दोस वर्स में कासी एक नए करेवर की रूप में दुनिया के सामने आई है। अपनी आध्यात्मिक और सांस्कृतिक पैचान को बनाई रखते हुए। कासी एक नए रूप में आई है। आपने देखा होगा कल लात्री को 11 बजे भी कासी वास्यों की एक लोकप्रिय सांसत की रूप में सड़क पर पहली बार आपने प्रधान मंतरी को देखा होगा कि सड़क पर अपने संसदिये छेतर में रहकर के एक-एक विकास कारे का उलोकन करते हैं। कारे की उप्योकता को लेकर के रात्री को 11 बजे जब दुनिया सोती है तब प्रधान मंत्री जग करके आप सब के हित के लिए किस रूप में कारे कर रहे थे रात्री को 11 बजे आपने रात्री को देखा होगा